हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए video में। तो दोस्तों आज आप लोगों के लिए लेकर के आए हुए हैं बेहद ही स्पेशल video, जिसमें मैं आज आप लोगों को बताऊंगा कि कपड़ा का business start करने के लिए आपको कम से कम कितना रकम ज़रूरत है, यानी कि आप कितने रुपए से कपड़ा का business start कर सकते हैं। इस video में मैं आपका सारा डाउट वगैरह जो है वो क्लियर करने वाला हूं। तो दोस्तों बने रहिएगा video के अंत तक, ताकि आपको जानकारी जो है वो पूरी तरीके से मिल सके। तो दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे business के लेवल के ऊपर। तो दोस्तों स्टार्टिंग में business में आप कितना ज़्यादा पैसा लगा सकते हैं, कितना कम पैसा लगा सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है, आपके business के ऊपर डिपेंड है। आप business में कितना ज़्यादा पैसा लगा दें, आप 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख, जितना भी स्टार्टिंग में आप पैसा लगा देंगे वो आपके business के लेकर के कम ही होगा। कोई ना कोई आइटम जो है वो घट ही जाएगा, जिससे कस्टमर जो है आपके दुकान से लौट जाएंगे और आपको जो है शुरुआत में ही, अपने दुकान के स्टार्टिंग में ही आपको ऐसा लगेगा कि यार मैंने गलत जगह पे business जो है वो स्टार्ट कर दिया हूँ, गलत business को चुन लिया हूँ। तो इस video में मैं प्रॉपर बताऊंगा कि आपको कितने रुपए का कौन सा सामान लेना चाहिए ताकि आप कपड़े का business जो है वो ईजी तरीके से और आसानी तरीके से कर पाएंगे। तो पैसों की बात करने से पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं आपको कितना ज़्यादा जगह की रिक्वायरमेंट होगी ताकि आपका शॉप जो है वो सूटेबल दिखे और अच्छा दिखे। कपड़ा का दुकान करने के लिए आपको एटलीस्ट 10 बाई 15 का जो है एक जगह ज़रूरत पड़ जाता है। वो दुकान का जो विड्थ है, चौड़ाई जो है वो 10 फीट हो और लंबाई जो है वो कम से कम 15 फीट हो। 10 बाई 15 का जब आपके पास रूम अवेलेबल है, शटर अवेलेबल है, तब आप वहाँ पर कपड़ा का business जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। क्योंकि इतना बड़ा जगह ज़रूरत इसलिए पड़ जाता है कि आप ये समझिए, कोई व्यक्ति कपड़ा खरीदने आ रहा है तो वो अकेले नहीं आता है, कई सारे कस्टमर अकेले आते भी हैं, लेकिन उनके साथ साथ एक या दो लोग और भी आते हैं। तो आपकी दुकान में इतना ज़्यादा जगह हो, कम से कम आप मतलब आपके दुकान पे 4 या 5 कस्टमर जो है वो इजीली बैठ जाए, तो इतना बड़ा स्पेस ज़रूरत पड़ जाता है। 10 बाई 15 के स्पेस में कपड़ा वगैरह जो भी होता है वो खोल करके दिखाने में, उसको फैला करके दिखाने में जो ऐसे कि काफ़ी आसानी हो जाता है। तो इसके लिए आपको जो है कि 10 बाई 15 का एटलीस्ट जगह जो ज़रूरत है वो चाहिए, वो होना ही चाहिए आपके पास। तो दोस्तों मैं इस video में पूंजी जो है वो मैं इंडियन रुपीज़ में बताने वाला हूँ और ये पूंजी जो है आप अपने अकॉर्डिंग घटा बढ़ा कर सकते हैं। ये नॉर्मली मैं स्टार्टअप करने के लिए जो पूंजी बता रहा हूँ, इतना एटलीस्ट हो वो आपके पास, तब आप अपना business जो है ईजी तरीके से रन कर सकते हैं। तो मैं बात करता हूँ यहाँ पे पूंजी की। तो पूंजी आपको कम से कम 2 लाख रुपए ज़रूरत पड़ते हैं। 2 लाख से कम की पूंजी है तो थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। ऐसा नहीं कि business start नहीं होगा, लेकिन हाँ थोड़ा सा मुश्किल जो है वो आपको देखने को मिल सकता है। 2 लाख से कम का पूंजी है तो ऐसा हो सकता है कि आपके पास जो है मेल उसके जो वैरायटी होते हैं कपड़े के, तो वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो एटलीस्ट आप ये रखिए 2 लाख रुपए का पूंजी जो है आपके पास होना चाहिए, अनिवार्य है।
और आप एक अपने अकॉर्डिंग इस पूंजी को एक्सपांड कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा लगानी करने की इच्छुक हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको बढ़ा भी सकते हैं। तो अब दो लाख रुपए में आपको क्या-क्या करना है, तो देखिए फर्नीचर वगैरह है ये एडिशनल खर्चे हैं, ये अलग से आप अपने अकॉर्डिंग मतलब कितना अच्छा डेकोरेट करेंगे अपने दुकान को, इसके ऊपर डिपेंड करता है। तो फर्नीचर के लिए आप अलग से रुपए देख सकते हैं। यहाँ पे दो लाख रुपए का केवल हम माल परचेजिंग का आइडिया आप लोग को देने वाला हूँ कि दो लाख रुपए से आपको कौन-कौन से वैरायटी मेंटेन करके रखने चाहिए। तो डेकोरेशन की क्या ही बात की जाए, आप डेकोरेशन में नॉर्मली पचास हज़ार का भी हो सकता है, एक लाख का भी हो सकता है। तो डेकोरेशन अपने ऊपर ये है, आप स्टार्टिंग में डेकोरेशन ना भी करें तो केवल आप सामान को डिस्प्ले करके, जो भी आपके पास सामान जो है जो खरीद करके ला रहे हैं तो उसको एक हैंगर में आ, कुछ इस प्रकार का जो आप video में देख रहे हैं इस प्रकार के हैंगर्स वगैरह में लटका करके शो करके भी आप रख सकते हैं, अगर आपके पास रैक वगैरह काउंटर वगैरह बनाने के पैसे ना हो तब। तो माल परचेजिंग से पहले ये चीज़ समझिए कि पुरुषों के मुकाबले में महिलाएँ जो है वो ज़्यादा शॉपिंग करना पसंद करती हैं, महिलाएँ जो है वो ज़्यादा ख़रीदारी करना पसंद करती है। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, लेडीज़ आइटम जो है वो आपको बढ़ चढ़ के रखना होगा। अपने दुकान में लेडीज़ का जो प्रोडक्ट आता है, सूट हो गए, साड़ी हो गए आपको, और ब्लाउज़ वगैरह जितने सारे प्रोडक्ट के कपड़े वगैरह आते हैं, तो लेडीज़ के आइटम जो है नॉर्मली आपको ज़्यादा रखने हैं, ताकि लेडीज़ कस्टमर का जो भी डिमांड है वो आपकी शॉप पे आने पे उनकी डिमांड जो है वो पूरी हो जाए। लेडीज़ के लिए जितने भी कपड़े आइटम हैं वो आपको मेंटेन करके रखने होंगे। और जेंट्स में आप थोड़ा कम कर सकते हैं। जेंट्स में नॉर्मली क्या होता है, आप शर्ट पैंट वगैरह का जो कपड़ा होता है, गंजी जांघिया, ये सब मैनेज कर सकते हैं। तो जेंट्स को थोड़ा देर हम बाद में एक्सप्लेन करेंगे कि क्या-क्या रखने हैं। तो स्टार्ट करते हैं पहले लेडीज़ आइटम से कि लेडीज़ आइटम में आपको क्या-क्या रखने चाहिए। तो लेडीज़ में सबसे पहले हम बात करते हैं आपको एक लाख रुपए का जो है से कि आपको केवल सूट रखने चाहिए। मेरे विचार से एक लाख रुपए का अगर सूट आपके पास स्टॉक आ जाए तो एक लाख रुपए से नॉर्मली आपको कौन-कौन से रेंज मिलाने हैं, ये रेंज भी आप समझ लिए पहले। जैसे कि आप दुकान जो है ओपन कर रहे हैं और आगे जो है से कि शादियों का लगन जो है स्टार्ट होने वाला है, तो ऐसे समय में आपके पास मतलब कम से कम पच्चीस तीस हज़ार रुपये का थोड़ा सा स्पेशल कुर्तीज़ वगैरह जो है वो रखिए। पार्टी वियर टाइप के जो कुर्ती वगैरह आते हैं वो रखिए, या इसके जगह पे आप थोड़ा सा स्पेशल टाइप के साड़ी वगैरह भी रख सकते हैं। तो पच्चीस तीस हज़ार का या तो स्पेशल साड़ी रखिए या पच्चीस तीस हज़ार का एक स्पेशल जो है कुर्तियों का कलेक्शन रखिए, ताकि पच्चीस से तीस हज़ार का जो कुर्ती आप लेंगे वो मार्केट से हट के होने चाहिए और थोड़ा सा जो है प्रीमियम लुक वाला होना चाहिए। वैसे प्रोडक्ट को आप लाते हैं, डिस्प्ले कर दें अपनी दुकान में, और जहाँ पे ग्राहकों का, जहाँ पे जो पब्लिक आती जाती रहती है और आपके दुकान पे नज़र पड़े, तो वैसे नज़र पड़ने वाले जगह पे उस चीज़ को आप हैंगर में लटका करके रखिए, ताकि लोगों का नज़र पड़े और ऐसा लगे कि शादी विवाह में ये चीज़ पहनने लायक है। तो ये पच्चीस से तीस हज़ार का आप ये चीज़ मैनेज कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पर चालीस हज़ार से पचास हज़ार रुपये के बीच में। तो चालीस से पचास हज़ार रुपये में आपको ऐसे वैरायटी मेंटेन करने हैं जो कि डेली लाइफ में लोग उसे यूज़ कर रहे हैं। डेली लाइफ में जो है से कि महिलाएँ उस कपड़े को पहन रही है, तो उस ऐसे कपड़े कौन से होते हैं, तो जो प्रिंटेड कुर्तीज़ वगैरह होते हैं, जो प्रिंट किए गए रहते हैं सूती कपड़ों में, तो वैसे कपड़े जो हैं थोड़ा सा सस्ता भी रहता है और लोग उसे ज़्यादा ख़रीदते हैं, ताकि ऐसे कि एक दो महीना चार महीना के बाद में बदल ले आसानी तरीके से, लोगों के जेब पे भारी भी ना पड़े। तो सस्ते प्रोडक्ट को आप चालीस से पचास हज़ार रुपये के बीच का वो मैनेज करके रखिए। चालीस से पचास हज़ार रुपये अगर आप देते हैं तो तकरीबन तकरीबन मेरे ख्याल से आपको सौ सौ पीस से ऊपर ही आएगा। सौ डेढ़ सौ पीस जो है पचास हज़ार रुपये में आप प्रिंटेड कुर्ती वगैरह, जो कि मीडियम रेंज है, प्रीमियम रेंज की हम बात नहीं कर रहे हैं, मीडियम रेंज की बात कर रहे हैं, तो सौ सौ पीस से लेकर के डेढ़ सौ पीस आपको इजी तरीके से मिल जाएंगे। तो टोटल आपने पच्चीस से तीस हज़ार प्रीमियम कुर्ती पे खर्च किए और यहाँ पर पचास हज़ार रुपये प्रिंटेड कुर्ती पे खर्च किए। अब बात आ जाता है यहाँ पर लेन देन वाला कपड़ा। कई सारे मतलब गांव देहात में क्या होता है कि कोई अगर मेहमान उनके घर आए तो उनको खाली हाथ नहीं लौटाने का जो चलन होता है और रीति रिवाज होता है, वो चीज़ हो गया। तो वो आपको मैनेज करने होंगे, क्या सस्ता भी लगे लोगों को और अच्छा भी दिखे, ऐसे सूट वगैरह आप कलेक्शन करके रख सकते हैं पच्चीस से तीस हज़ार जो आपके पास बच रहा है एक लाख रुपए में। तो पच्चीस से तीस हज़ार रुपये का आपको ऐसा प्रोडक्ट रखना है जो कि मतलब दिखने में अच्छा हो और सस्ता भी हो, ताकि लोग जो है उसको इजी तरीके से ख़रीद सके और जो उनके पास, जो उनके घर मेहमान आए हैं उनको दे भी सके। तो ऐसे प्रोडक्ट को आपको मैनेज करके रखना है पच्चीस से तीस हज़ार रुपये में। तो यहाँ पर आपका एक लाख रुपए का जो बजट था वो एक लाख रुपए का बजट अब ख़त्म हो चुका है। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा आगे, अब बच्चों के कलेक्शन के ऊपर। अब बच्चों के कलेक्शन के ऊपर क्या आते हैं, जैसे कि जीन्स का पैंट वगैरह हो गया, टी शर्ट वगैरह हो गया। तो बच्चे का कलेक्शन, बच्चे का जो कपड़ा वगैरह आता है, लेडीज़ जेंट्स लगभग लगभग सेम ही रहता है, चार से पाँच साल का जो ग्रुप है। बच्चों के कपड़े के लिए यहाँ पर हम बात करेंगे अगला बजट जो कि पंद्रह से बीस हज़ार रुपये में आपका हो जाने वाला है। यहाँ पर हम बात करेंगे जो जन्म लेते हैं बच्चे, जन्म लेने के दौरान से लेकर के पाँच साल के बच्चे का जो है वो कपड़ा रेडीमेड जो होता है वो कलेक्शन करके आप रखें। जैसे कि कोई छठियार वगैरह में जाता है, जो बर्थडे वगैरह होते रहते हैं, तो ऐसे में रेडीमेड वस्त्रों के जो है ख़रीदार ज़्यादा है मार्केट में। तो बच्चों का रेडीमेड वस्त्र जो है वो थान का जो कपड़ा होता है उससे थोड़ा सा सस्ता भी मिलता है और देखने में जो है से कि अच्छा भी लगता है। पंद्रह से बीस हज़ार के बजट में आपको बच्चों का कपड़ा रखना होगा, जिसमें एज ग्रुप हम बता दिए, बच्चा के जन्म लेने से लेकर के चार से पाँच साल के ग्रुप, एज ग्रुप को आपको मैनेज करना होगा। तो ये यहाँ पर आपका जो है कि एक लाख बीस हज़ार का बजट था वो अब ख़त्म हो चुका है। अब आते हैं हम जेंट्स के कपड़ों के ऊपर।
तो जेंट्स के कपड़े के ऊपर में हम बात करें यहाँ पे नॉर्मली जैसे कि गांव देहात में अगर आप शॉप कर रहे हैं तो वहाँ पर जो है कि हाफ पैंट वगैरह और गंजी वगैरह कुछ ज़्यादा बिकते हैं। आ, काम करते वक्त और खेतों में जो है कि काम वगैरह जो होते हैं इधर उधर जाते हैं और गर्मी भी देख रहे हैं ना दिन प्रतिदिन कितना ज़्यादा गर्मी है, तो जेंट्स वगैरह क्या होता है कि गंजी और हाफ पैंट पे भी काम चल जाता है उनका। हाफ पैंट मतलब बोले तो इतना ज़्यादा हाफ भी नहीं, क्वार्टर जो होता है घुटनों तक, तो वहाँ तक तो वैसे कपड़े जो है घुटनों तक पहनना पसंद करते हैं गर्मियों के मौसम में। ठंडी की हम बात करें तो ये अलग बात करेंगे हम। ठंड के लिए आपको मैं अलग जो है कि video में एक सेपरेट video बनाऊंगा, ठंड में आपको कौन-कौन सी चीज़ें रखनी चाहिए। तो अभी हम गर्मियों की बात कर रहे हैं, तो गर्मियों में जैसे कि आपको वो क्वार्टर पैंट हो गया, वो पैंट आपको मैनेज करके रखना है। रेडीमेड हो सके तो रेडीमेड रखिए। अगर आप केवल थान का कपड़ा रखना चाह रहे हैं तो थान के कपड़े में आप एकदम सस्ता वाला जो होता है, जिसे आदमी साठ पैंसठ रुपये सौ रुपये प्रति मीटर खरीद करके और सिलवा सके, ऐसे कपड़े मतलब सब समझिए सौ रुपये मीटर तक के जो कपड़े होते हैं वो अफोर्ड कर सकते हैं लोग। तो ऐसे कपड़े का मैनेज कीजिए जिसमें जो है क्वार्टर पैंट सिलवाया जा सके। और एक गंजी तो आप रखेंगे ही, कपड़ा दुकान कर रहे हैं तो गंजी रखना जो है कि अनिवार्य हो जाता है, तो गंजी ज़रूर रखिएगा। गंजी में क्या होता है कि आपको साइज आते हैं नॉर्मली जो है कि साइज़ में बात करूँ तो सत्तर सी एम से लेकर के सौ सी एम तक का गंजी जितने भी है, ज़्यादातर वाइट कलर ही बिकते हैं, आप चाहें तो रंगीन भी रख सकते हैं। तो ये चीज़ तो हो गया आपको मतलब अंदर पैंट और गंजी का वैरायटी। अब हम बात करेंगे यहाँ पे जेंट्स के जो थान का जो कपड़ा होता है पैंट और शर्ट सिलाने के लिए, कमीज़ कुर्ता सिलवाने के लिए, तो इसके ऊपर हम थोड़ा सा बात करेंगे। तो नॉर्मली आपका गंजी और अंदर पैंट का जो कलेक्शन है वो दस पंद्रह हज़ार रुपये का, बीस हज़ार रुपये का मैक्स टू मैक्स आप रख सकते हैं। तो यहाँ पर आपका एक लाख चालीस हज़ार रुपये का बजट जो आपने निकाला हुआ था वो अब एंड हो चुका है। तो अब आपके पास बच जाता है साठ हज़ार रुपये। अब इस साठ हज़ार रुपये में आपको पचास हज़ार रुपये का क्या करना है कि जेंट्स के कपड़े जो है वो खरीद करके रखने हैं। जेंट्स के कपड़े में क्या होता है कि आपको शर्टिंग शूटिंग के कपड़े हो गए, कमीज़ कुर्ता सिलवाने के लिए कपड़े हो गए, इसमें आपको आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा कौन-कौन से प्रोडक्ट जो है, कौन-कौन से मतलब ब्रांड जो है वो मार्केट में ऑलरेडी है, उसी तरह के ब्रांड जो है आप भी मैनेज करके रखिए। आपको कस्टमर को नए ब्रांड के बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत ना पड़े, जो कि ऑलरेडी ब्रांड मार्केट में मौजूद है, वैसे ब्रांड का सामान वगैरह, वैसे ब्रांड का कपड़े वगैरह अपने दुकान में मैनेज करके रखिए, ताकि आपको कस्टमर डील करने में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पर पचास साठ हज़ार रुपये जो बच रहा था उसमें से आप चालीस से पचास हज़ार रुपये के बीच में जेंट्स के जितने भी वैरायटी है, कमीज़ कुर्ता वगैरह जो होते हैं, बेसिकली वाइट कुर्ता और वाइट जो है सी कमीज़ वगैरह ज़्यादातर बिकते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग कलर वगैरह जो है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। अब आपके पास दस से बीस हज़ार रुपये बच रहे हैं तो दस से बीस हज़ार रुपये ज़रूर से बचा के रखिए, क्योंकि दस बीस हज़ार रुपये जब आपके पास पॉकेट में रहेगा, अगर कोई कस्टमर आपके दुकान पे कोई प्रोडक्ट खोजने आ रहा है, दो तीन कस्टमर सेम प्रोडक्ट को खोज रहा है और आपके दुकान में सेल ना हो, तो वो बीस हज़ार रुपये जो पैकेट में रखे हुए हैं आपने, तो उस पैकेट मनी को जो है वो आप सामान से नज़दीकी लोकल मार्केट से आप हर एक मतलब बड़े शहर में जो है से कि ये होलसेलर बैठे हुए थे, तो वहाँ से आप जा कर के उस प्रोडक्ट को लेकर के आए ताकि आप कस्टमर को बेच सकें। तो वो बीस हज़ार रुपये जो है वो आपका अब रनिंग कैपिटल में जो है कि वो तब्दील हो जाएगा। तो दो लाख रुपए टोटल अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं आप, तो आपका जो नॉर्मल सा जो स्टार्टअप होने वाला है दुकान का, वो स्टार्टअप हो जाएगा। उससे कम भी आप चाहें तो इन्वेस्ट कर सकते, कोई एक स्पेशल प्रोडक्ट रख लीजिए, जैसे कि लेडीज़ का केवल सूट वगैरह बेचने की इच्छा है आपकी, तो नॉर्मली एक लाख रुपए से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, पूरा वेराइटी ना मैनेज करें तभी। और होलसेलर को ढूंढने के लिए यहाँ पर एक इजी टिप्स ये है कि आपको हर एक बड़े शहर में, आपके नज़दीकी बड़े शहर जो है वहाँ पर आपको होलसेलर जो है वो मिल जाएंगे। वहाँ से जा कर के आप अपना प्रोडक्ट ले सकते हैं। इसमें कोई भी दिक्कत वाली, आपको जहाँ मर्जी वहाँ पे लीजिए, आपको सुविधा होनी चाहिए, आप अपने दुकान तक वो उस माल को सही सलामत ले जा सकते हैं या नहीं ले जा सकते हैं, इस चीज़ की सुविधा आपको होनी चाहिए। तो दोस्तों यही था आज का हमारा जानकारी। होप कि आज का ये video आप लोगों को काफ़ी अच्छा और हेल्पफुल रहा होगा। यदि अच्छा लगता है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो नीचे लाल वाला बटन जो है उससे दबा करके सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बगल में जो घंटा का निशान है उसको ज़रूर दबाइएगा ताकि जब भी मैं कोई नया video डालूँ तो सबसे पहले उसे आप देखें। मिलते हैं अगले video में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए bye bye and take care.